मा बेटी की कहानी एक समय की बात है एक रिना नाम की लड़की अपने माता पिता के साथ रहती थी वह अपने माता पिता की इकलोती बेटी थी उसके माता पिता उससे बहुत प्यार करते थे इसलिए वह जो भी मांगती थी उसे लाकर देते हैं उसके पिता इतने ज़्यादा पैसे नहीं कमाते थे लेकिन फिर भी वह अपनी बेटी की हर एक्छा पुरी करते थे एक दिन रिना ने अपने पापा से कहा कि पापा मेरी चपल पुरानी हो गई है क्या आप मेरे लिए नई चपल लाओगे पिता ने अगले दिन नई चपल लाने का वादा किया पिता अगले दिन नई चपल लेकर आए रिना नई चपल देखकर बहुत खुश हुई और चपल पहन कर पूरे महले में उचलकूद करती रही वह शाम को घर आई और चपल उतार कर सो गई अगली सुबह रीना वह चपल नहीं पहनती है और अपनी पुरानी चपल पहन कर खेलने चली जाती है ममी से कहकर जाती है कि ममी मुझे ये चपल पसंद नहीं है मैं अपनी पुरानी चपल ही पहनूंगी उसकी ये बात उसके पापा सुन लेते हैं इतने में रीना बाहर खेलने भाग जाती है रीना के पिता उसके पीछे गए और उसे अपने पास बुला कर कहा कि बेटा अगर तुम्हें नई चपल नहीं पहनने थी तो तुमने क्यों मंगवाई और तुमने उसे कल पूरे दिन पहन कर रखा अब हम इसे वापस दुकानदार को भी नहीं दे सकते है रीना कहती है कि पापा मैंने यह चपल मम्मी के लिए मंगाई थी क्योंकि उनकी चपल तूट सी गई है और वह खर्चे के डर से कभी अपने लिए नई चपल नहीं मांगती है इसलिए मैंने वह चपल कल पूरे दिन पहन कर रखी ताकि मम्मी उसे वापस करने का ना बोल सके अपनी बेटी की यह बात सुनकर पापा बहुत गर्व महसूस करते है और दरवाजे पर खड़ी मम्मी भी बेटी की बात सुन रही थी वह भी मन ही मन बहुत खुश हुई कि इतनी सी बच्ची में इतनी समझ है दोनों माता पिता एक दूसरे के सामने देखकर मुस्कुराते हैं और बेटी को प्यार करने लगते हैं इस कहाने से हमें यही सीख मिलती है कि हमेशा अपने माता पिता की मजबूरी को समझना चाहिए दोस्तों आशा करती हूँ कि आपको ये आज की कहानी पसंद आई होगी कहानी पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करे और इस कहानी पर आपकी क्या राई है हमें कमेंट करके जरूर बताएं थैंक यू